अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ सामाइन, आज हम इस वीडियो में chapter number five linear equation in two variables, दो मुतगय्यरी ख़ती मसावात का मजमुआ सवाल प्रॉब्लम सेट फाइव का दूसरा सवाल देखेंगे। पहला सवाल जो है एमसीक्यू का है, कसीर मुतबादिल का है, उसमें आंसर दिए हुए हैं, आप उसको समझ लीजिए, करने की कोशिश करिए और आंसर से मिला लीजिए, उम्मीद है कि समझ में आ जाएगा। अब दूसरा सवाल है, देखते हैं इसमें, इसमें कहा गया है दर्ज ज़ैल हमजाद मसावातों को हल कीजिए। अब एक्सरसाइज में हमने दोनों तरीके बताए हैं, इस्तिबदाल का तरीका और मुतगय्यर के का अखराज का तरीका, elimination method and substitution method. जो भी आपको तरीका पसंद आता है उस तरीके से आप करने की कोशिश कर लीजिए कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैथ्स बहुत ही आसान है, बस ये है किस तरीके से किया जाएगा। कई मेथड इसलिए बताए जाते हैं कि आपकी सोचने की सलाहियत जो है कई तरीके से हो जाए और ज़िंदगी में मैथ्स का इस्तेमाल कर सकें। पहला सवाल दिया गया है इसका टू एक्स प्लस वाई बराबर पाँच और दूसरा मसावात है तीन एक्स नफ़ी वाई बराबर पाँच। सबसे पहले मसावात हल करने के लिए फिर से रिवीज रिपीट कर देते हैं। सबसे पहले देखना होता है कि x और y जो है तरतीब से है कि नहीं, यानी कि x और y बराबर के पहले और खालिस अदद वाला रुकन जो है बराबर के बाद। दूसरा काम ये करना होता है, देखना होता है x का जरीब या y का जरीब बराबर है कि नहीं। अगर बराबर नहीं है तो बराबर करना पड़ता है। फिर तीसरा काम ये करना पड़ता है कि दोनों की अलामत एक जैसी है कि नहीं है। अगर एक जैसी है तो दोनों मसावात को जमा कर लेंगे और अलग-अलग है दोनों मसावात को नफ़ी कर लेंगे, और अगर अलग-अलग है, मुख्तलिफ है तो उसको क्या करेंगे, जमा कर लेंगे, तो हमारा एक रुकन गायब हो जाएगा एलिमिनेशन एलिमिनेशन मेथड से। तो यहाँ पर देखिए वही काम करते हैं हम, दोनों मसावात एक्स और वाई तरतीब से दिए हुए हैं, वाई का जरीब बराबर भी है और दोनों की अलामत अलग-अलग है, तो यहाँ पर लिखेंगे जमा करने पर, जमा करने पर यानी पहली और दूसरी मसावात को जमा किया जा रहा है। जमा कर, करना आसान होता है, नफ़ी करने में अलामत नीचे की बदलनी पड़ती है। इस मसावात को दोबारा लिख करके भी आप कर सकते हैं या यहाँ पर भी लिख करके कर सकते हैं। और जमा करने पर यहाँ लिखा जाए, यहाँ लिखा जाए, या इसके ऊपर लिखा जाए, या यहाँ कौस में लिखा जाए कि मसावात एक नंबर और दो को जमा कर रहे हैं, तो ये तीन और दो पाँच एक्स हो जाएगा y से y कैंसिल हो जाएगा, बराबर दस, इसलिए x बराबर हो जाएगा हमारा दस बटे पाँच, पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, x बराबर हो जाएगा दो। अब x की कीमत मसावात नंबर एक में या दो में रख दीजिए। X बराबर दो मसावात एक में रखने पर क्या हो जाएगा आपका? पहली मसावात क्या है? दो एक्स जमा वाई बराबर पाँच, दो जरब दो जमा वाई, एक्स की यहाँ पर दो लिखना है, बराबर पाँच, तो ये चार हो जाएगा, चार जमा वाई बराबर पाँच, इसलिए y बराबर हो जाएगा पाँच नफ़ी चार, तो y बराबर हो जाएगा एक। इसका आंसर लिखा जाएगा या हल लिखा जाएगा, हल को ही आंसर कहते हैं। x और y की मुरत्तब जोड़ी होनी चाहिए, ऐसे x पहले और y बाद में। x कितना आया है? दो आया है और y एक आया है। ये बॉक्स बनाना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन हमको आसानी से ढूंढने में आसानी होगी कि इतना कितना है, इसी को आंसर कहते हैं। फिर इसका दूसरा सवाल है, मिलता जुलता है, कोई अलग नहीं है। X और y तरतीब से दोनों मसावात में है, जरीब बराबर नहीं है। अगर हम मस-, y का जरीब बराबर करना चाहते हैं तो मसावात दो को जरब, दो से ज़रब करना पड़ेगा, और अगर x का जरीब बराबर करना चाहते हैं तो मसावात नंबर एक को दो से ज़रब करना पड़ेगा। तो आपकी मर्जी, चाहे दो मसावात को एक से ज़रब कर, दो से ज़रब कर लीजिए या एक मसावात को दो से ज़रब कर लीजिए, कोई हर्ज नहीं है। मसावात दो को हम ज़रब कर रहे हैं, दो से ज़रब करने पर क्या हो जाएगा? दो से जब जब इसको ज़रब करेंगे तो इसको भी दो से ज़रब करेंगे, इसको भी और इसको भी, तो हो जाएगा चार एक्स नफ़ी दो वाई बराबर चौदह। ये मसावात नंबर थर्ड हो जाएगी, इक्वेशन नंबर थर्ड। अब पहली और तीसरी मसावात को लेकर के हल किया जाएगा। ऊपर नीचे लिख लेते हैं, x minus two y is equal to minus one, equation number one, और four x minus two y is equal to fourteen, equation number third.
X नहीं y का जरीब क्या हो गया है, सेम हो गया है। अब इसकी अलामत देखते हैं, इसकी अलामत कैसी है, दोनों की भी सेम है, तो क्या करना पड़ेगा, नफ़ी करना पड़ेगा, तफरीक करना पड़ेगा। तो यहाँ लिखेंगे तफरीक करने पर। जब तफरीक की जाती है तो यहाँ तफरीक की अलामत लगाई जाती है और नीचे जितनी भी अलामत है सबकी अलामत बदल दी जाती है। यहाँ चौदह की अलामत जमा है, नफ़ी हो जाएगी। यहाँ दो की अलामत जमा है, ये नफ़ी नफ़ी है, जमा हो जाएगी, और ये चार की अलामत जमा है, नफ़ी हो जाएगी। अब x में से चार एक्स नफ़ी करेंगे तो नफ़ी तीन एक्स आ जाएगा। ये आपको समझना है कि एक एक्स में से तीन चार एक्स को नफ़ी करेंगे तो नफ़ी चार एक्स नफ़ी तीन एक्स आएगा और वाई दो वाई माइनस में और दो वाई प्लस में ये कट जाएगा, ये बराबर हो जाएगा माइनस एक और माइनस चौदह मिलकर के माइनस पंद्रह हो जाएगा। इसलिए x बराबर हो जाएगा नफ़ी पंद्रह बटे नफ़ी तीन। नफ़ी नफ़ी यहाँ से भी कैंसिल किया जा सकता है, कोई अर्ज नहीं है। नफ़ी नफ़ी कट जाएगा, तीन का तीन, तीन पच्चे पंद्रह। X बराबर क्या आ गया, पाँच। जब x की कीमत निकल जाएगी तब x की कीमत को मसावात नंबर एक में रख दीजिए या दो में रख दीजिए, आपको y की कीमत मालूम हो जाएगी। यहाँ लिखते हैं x बराबर दो, x बराबर पाँच मसावात एक में रखने पर। हमने यहाँ पर बताया था कि ऐसी मसावात में रखिए जिसमें अदद छोटी दिखे, तो एक में छोटी दिख रही है, x माइनस टू वाई बराबर माइनस वन। X की जहाँ पर पाँच रखेंगे, पाँच नफ़ी दो वाई बराबर नफ़ी एक। इस पाँच को उधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, नफ़ी दो वाई बराबर नफ़ी एक नफ़ी पाँच। नफ़ी दो वाई ये बराबर हो जाएगा नफ़ी एक और नफ़ी पाँच मिलकर के नफ़ी छः हो जाएगा। नफ़ी नफ़ी ऐसे भी कैंसिल कर सकते हैं, तो y बराबर हो जाएगा छः बटे दो, ये कट करके आ जाएगा y बराबर तीन। अब x और y दोनों की कीमत हमारी आ गई है। आंसर जो है इसका कैसे लिखा जाता है, हल लिखा जाता है। हल में x और y की मुरत्तब जोड़ी लिखी जाती है, यानी पहले x लिखा जाता है और फिर y लिखा जाता है। x बराबर आया है पाँच और y बराबर तीन, ये आंसर हो जाएगा।
आइए अब दूसरे सवाल का तीसरा हिस्सा देखते हैं। पहली मसावत है x जमा वाई बराबर ग्यारह और दूसरी मसावत है दो एक्स नफ़ी तीन वाई बराबर सात। एक्स और वाई दोनों मसावत में बराबर के पहले हैं, ना एक्स का ज़रीब बराबर है ना वाई का ज़रीब बराबर है। अगर एक्स का ज़रीब बराबर करना चाहते हैं तो पहली मसावत को दो से ज़रब करना पड़ेगा और वाई का बराबर करना चाहते हैं तो मसावत नंबर एक को तीन से ज़रब करना पड़ेगा। तो हम लिखते हैं मसावत एक को तीन से ज़रब करने पर आपको क्या करना है, चाहे x का ज़रीब बराबर करना है या y का ज़रीब बराबर करना है। तो तीन से जब ज़रब करेंगे इसको तो तीन एक्स हो जाएगा जमा तीन वाई बराबर ग्यारह तीन तैंतीस। इक्वेशन नंबर थर्ड हो जाएगी। तीन से ज़रब करने का मतलब सिर्फ y का ज़रीब बराबर करना है, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ y वाले रुकन को आप तीन से ज़रब करिए, हर रुकन को जो है मसावात के तीन से ज़रब करना पड़ेगा। अब तीसरी मसावात और दूसरी मसावात एक साथ लिख लेते हैं तो ये हो जाएगा तीन एक्स जमा तीन वाई बराबर तैंतीस और दो एक्स नफ़ी तीन वाई बराबर सात। ये मसावत नंबर तीन है और ये मसावत नंबर दो है। किसी को भी ऊपर लिख सकते हैं, किसी को नीचे, इसमें कोई हर्ज नहीं है अगर आपको अच्छी तरह समझ में आता है। अब y का ज़रीब बराबर है, दोनों की अलामत अलग अलग है, इसलिए जमा करने पर किधर भी ले सकते हैं, इधर या उधर। जमा करने पर जब अलामत अलग अलग रहेगी तो जमा किया जाएगा। तो ये तीन दो पाँच हो जाएगा, पाँच एक्स ये कैंसिल हो जाएगा, बराबर तैंतीस और सात चालीस हो जाएगा, इसलिए x बराबर हो जाएगा चालीस बटे पाँच। जरीब रहेगा तो बटे में जाएगा, पाँच का पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, x बराबर हो जाएगा आठ। अब x की कीमत को मसावत नंबर एक में रख लीजिए या दो में रख लीजिए। एक में रखना आसान दिख रहा है क्योंकि छोटी मसावत दिख रही है। x की कीमत मसावत एक में रखने पर, मसावत नंबर एक क्या है, x जमा वाई बराबर ग्यारह। मसावत लिख लेना बेहतर है, डायरेक्ट अगर रखेंगे तो भी आ जाएगा हमारा, लेकिन मसावत को पूरा तरह से पूरी तरह से देख करके लिख लेना तो आसानी होगी। आठ हो जाएगा ये x की जहाँ पर जमा y बराबर ग्यारह, आठ को उधर ले जाएंगे तो y बराबर हो जाएगा ग्यारह नफ़ी आठ, y बराबर हो जाएगा तीन।
अब इसका हल जब लिखा जाएगा, आंसर, हल यानी आंसर, एक्स और वाई की मुरत्तब जोड़ी। एक्स वाई लिखना ज़रूरी नहीं है, आपको सिर्फ आदत डालने के लिए हम लिख रहे हैं कि तीन आठ और तीन इसका आंसर आ जाएगा। फिर इसके दूसरे सवाल का चौथा हिस्सा है, यहाँ पर लिखा हुआ है दो एक्स जमा वाई बराबर नफ़ी दो और तीन एक्स नफ़ी वाई बराबर सात। दोनों में एक्स और वाई बराबर के पहले लिखे हुए हैं। वाई का जरीब दोनों में बराबर भी दिख रहा है और दोनों की अलामत अलग अलग भी है। तो क्या करेंगे, जमा करने जमा करने पर मसावत को एक बार फिर से लिख करके कर सकते हैं, लेकिन अगर ऐसे भी कर लेंगे कोई हर्ज नहीं है। दो और पाँच तीन पाँच एक्स हो जाएगा और वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा। ये बराबर नफ़ी दो जमा पाँच जमा सात कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। या इस, इस तरह से कर लीजिए, सात में से दो नफ़ी होगा तो पाँच हो जाएगा। एक्स बराबर हो जाएगा पाँच बटे पाँच, पाँच अक्का पाँच, पाँच अक्का पाँच, एक्स बराबर एक आ जाएगा। अब x की कीमत को मसावात नंबर एक में या दो में रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। लिखेंगे x बराबर एक मसावात एक में रखने पर। और मसावात नंबर एक क्या है, दो एक्स जमा वाई बराबर नफ़ी दो। एक्स के यहाँ पर एक लिखना है, दो ज़रब एक जमा वाई बराबर नफ़ी दो, दो एक का दो हो जाएगा जमा वाई बराबर नफ़ी दो, दो को उधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, वाई बराबर हो जाएगा नफ़ी दो नफ़ी दो, वाई बराबर नफ़ी दो और नफ़ी दो मिलकर के नफ़ी चार हो जाएगा। ये आंसर हो जाएगा इसका। आंसर कैसे लिखेंगे इसका, हल लिखेंगे एक्स और वाई की मुरत्तब जोड़ी लिखी जाएगी एक नफ़ी चार। या आंसर में अगर किसी ने ऐसे लिख दिया आंसर एक्स बराबर एक और वाई बराबर नफ़ी चार, ये भी सही है। आइए इसका दूसरे सवाल का पांचवा हिस्सा देखते हैं। मसावात जो है एक्स और वाई दोनों मसावात में एक्स और वाई जो है बराबर के पहले है, तरतीब सही है, और एक्स और वाई का जरीब बराबर नहीं है, ना एक्स का जरीब बराबर है दोनों में, ना वाई का जरीब बराबर है। वाई का जरीब बराबर करना चाहते हैं तो दो से ज़रब करना पड़ेगा मसावात नंबर एक को। तो यहाँ पर लिखेंगे मसावात एक को दो से ज़रब करने पर दो से ज़रब किया जाएगा तो दो दो एक्स को ज़रब करेंगे चार एक्स हो जाएगा, नफ़ी दो वाई हो जाएगा, बराबर दस। इक्वेशन नंबर थर्ड हो जाएगा। अब ऊपर नीचे लिखेंगे मसा, मसावात को, चार एक्स नफ़ी दो वाई बराबर दस, ये मसावात नंबर तीन हो जाएगी। और दूसरी मसावात जो है तीन एक्स जमा दो वाई बराबर ग्यारह। अगर कोई इसको थोड़ा सा अलग तरीके से भी बताता है कि इस तरह से मसावात, इस मसावात को ऊपर लिखो, इस मसावात को नीचे लिखो, या या लिखने वाला काम यहाँ लिखो यहाँ लिखो, कोई हर्ज नहीं है, आप कहीं पर भी लिख सकते हैं। अब दोनों की अलामत जिसका ज़रीब बराबर हुआ है उसकी अलामत अलग अलग है, मुख्तलिफ है, इसलिए क्या किया जाएगा, जमा किया जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे जमा करने पर चार और तीन सात एक्स हो जाएगा, ये नफ़ी नफ़ी कट जाएगा, नफ़ी जमा, ये बराबर हो जाएगा इक्कीस, इसलिए x बराबर हो जाएगा इक्कीस बटे सात, x बराबर सात तिया इक्कीस हो जाएगा। फिर x बराबर तीन मसावात नंबर एक में रख दीजिए या दो में रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। एक मसावात जो है थोड़ा छोटी दिख रही है, मसावात एक में रखने पर। मसावात नंबर एक क्या है, दो एक्स नफ़ी वाई बराबर पाँच, तो दो ज़रब एक्स हो जाएगा कि यहाँ पे तीन हो जाएगा, नफ़ी वाई बराबर पाँच, तो दो तिया छः हो जाएगा, छः नफ़ी वाई बराबर पाँच, छः इधर जाएगा तो नफ़ी हो जाएगा, नफ़ी वाई बराबर पाँच नफ़ी छः, इसलिए वाई बराबर हो जाएगा माइनस वाई बराबर नफ़ी एक हो जाएगा, माइनस माइनस कट जाएगा, इसलिए वाई बराबर एक आ जाएगा। अब इसका जब आंसर लिखेंगे, ऐसे भी सिर्फ लिख सकते हैं आंसर, x बराबर तीन और y बराबर एक, ये भी आंसर आपका हो जाएगा। फिर इसका अगला सवाल है, छठा हिस्सा है, इसमें एक्स और वाई के ज़रीब बराबर हैं, दोनों के बराबर है। इत्तेफाक ऐसा है, एक्स का भी ज़रीब बराबर है, वाई का भी ज़रीब बराबर है और मसावत तरतीब से भी है। अब बेहतर ये होता है कि जिसकी अलामत अलग अलग हो, जिसमें अलामत अलग अलग हो, उसके हिसाब से सवाल को हल किया जाए, यानी कि जमा करना पड़ेगा। और अगर इसको नफ़ी करने करने के चक्कर में पड़ेंगे तो थोड़ा सा इसमें एक अमल और बढ़ जाता है कि नीचे की अलामत बदलनी पड़ती है। तो जमा करने पर x और x दो एक्स हो जाएगा, ये दो वाई नफ़ी और दो वाई जमा कट जाएगा, ये दस में से दो निकल जाएगा, आठ हो जाएगा। इसलिए x बराबर आठ बटे दो, x बराबर कितना हो जाएगा, दो चौका आठ। अब x की कीमत मसावत नंबर एक में या दो में रख दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। हमेशा दो में एक में रखी गई है, सब बार हम दो में रख देते हैं। X बराबर चार मसावत दो में रखने पर क्या हो जाएगा, मसावत दो है, दो सॉरी एक्स जमा दो वाई बराबर दस। एक्स के यहाँ पर चार लिखना है, चार जमा दो वाई बराबर दस, तो दो वाई बराबर हो जाएगा, ये चार इधर जाएगा तो नफ़ी हो जाएगा, दस नफ़ी चार, तो दो वाई बराबर हो जाएगा छः, तो वाई बराबर हो जाएगा छः बटे दो, दो एक का दो, दो तिया छः, वाई बराबर तीन हो जाएगा। अब इसका हल लिखिए, आंसर लिखिए, दोनों सही माना जाएगा। एक्स और वाई की मुरत्तब जोड़ी क्या हो जाएगा, चार और तीन, ये आंसर हो जाएगा। इस तरह से पहले सवाल के, दूसरे सवाल के सब छः हिस्से मुकम्मल हो जाते हैं। उम्मीद है कि पूरे सवालात समझ में आए होंगे। जज़ाकल्लाह खैरा।